नमस्कार बहुत स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ सुमित शर्मा दुर्ग में महादेव सट्टा वालों की दबंगे देखने को मिली है तीन युवकों को बंधग बना कर जमकर पीड़ा तीनों युवकों की बेरहमी से पिटाए की गई मारपीर का वीडियो वाइरल ह हुआ है पीड़त युवकों ने पॉलिस से शुकायत की है चावनी थारा पॉलिस चांच में जुटी हुई है बड़ी खबर आपको दुर्ग से बता रहे हैं जहां पर महादेव सट्टा एप के खाई वालों की दबंग गई सामने आई तीन युवकों को बंदग बनाकर ज कावनी थाना पॉलिस जाच में जुटी हुई अधिक जानकारी के लिए सीधे हम दुर कर रोकर कर लेते हैं मिथलिश ठाकुर हमारे से रुगे हैं मिथलिश क्या कुछ जानकारी है क्यों आखिरकार इन लोगों को पीटा गया देखें काफी गंभीर ये मुद्दा रहा है कि महादेव ऑनलाइन सट्टे का ये पूरा माबला जुड़ा हुआ है जिसमें आपसी लेन दिन का ये विशे सामने आया है जिसमें ये बताया गया था कि पहले जो बिलाई से जो युवक थे उनको ये कहा गया कि नौकरी दिल पीच में उनको बंदग पना लिया गया वहां पर इसे पिटाई की गई और और करीब एक मेने तक उनसे आप से काम लिया गया और इसके बाद में जब से वहाँ से काम छोड़कर भाग निकले हैं इस मुझे से उनको काफी नुक्सान हुआ था उनसे वो दस लाक रुपे मांग रहे थे इसी बात को लेकर उनसे मारपीट की गई और उनको भगा दिया गया जब यूवक इसकी शिकायत करने की कुशिश किये तो थाने में भी जो ठीक से बात नहीं सुने कोई और आखरकर ये माबला लटकर रहा करीब आठ मेहने के बाद इस माबले ने फिर तूल पकड़ा है इस माबले में एक यूवक ने पुलिस से शिकायत की और उससे शिकायत के आधार पर अब ये करवाई की जाएगी आगे की लेकिन जिस तरह से महादेव ऑलने सटे का जो लगातर कारूबार चल रहा था कई लोगों की ये शिकायत भी होती थी कि कोई शिकायत भी करता था लेकिन उनकी बाते नहीं सुनी जाती थी इस माबले में कुछ आरकशक भी मिली भगत में भी सामने आये थे जब महादेव ऑलने सटे के में अभी भी है तो पूरे माबले में भी शिकायत की गई है और पुलिस ने आशोसन दिया है कि जो जाचों की जाच की जाएगी और इसके बाद में आगे की कारवाई की जाएगी बिल्कु ठीक बात कहिए आपने के पुलिस की संडक्षन में ही ये सब संबह है मितलेश बहुत शुक्रिया मितलेश आपका जड़ने के लिए थमाम भादचीत के लिए आपका बहुत धन्यवाद आगे बढ़ेंगे रायपुर में बुल्डोजर अक्षन जारी है अती कर्मन पर निगम का एक्षन देखने को मिला गनों के बाहर अवैद कबजे पर कारवाई हुई अवंती बहार अवैद कबजे पर कारवाई हुई अवंती बहार शेतर में बुल्डोजर के आदेश पर निगंप की टीम नीजे का रवाई की है, अवैद निर्माण को तोड़ा गया अती कर्मन करके रखा हुआ था, उसे ध्वस्त किया गया है गायपुर में, बॉल्डोजर एक्षन, देखिए, इस तरीके से, बॉल्डोजर के जरे偉ए, अवैद निर्माल को अती कर्मन को तोड गेर में दोड़ता हुआ हमें नजर आया हर दिन हम बुल्डोजर की कारवाई को देख रहे हैं 36 गर में इस बार रायपुर में कारवाई हुई अती कर्वन पर निगम का एक्शन घरों के बाहर अवैद कब्जे पर कारवाई हुई है अवंती बहार शेत्र में बुल्डोजर चला है अधर बलासपुर में चार डॉक्टर गिरफ़तार हुए है अपॉल ऑस्पताल के डॉक्टर गिरफ़तार हुए चार सीनियर डॉक्टर के गिरफ़तार हुए गोल्डी मौत के मामले में इनके गिरफ़तार हुई साथ साल पहले गोल्डी की मौत हुई थी इलाज के गौरान गोल्डी छाबला की मौत के मामले में चार सीनिय डॉक्टर हिरासत में लिए गए गरफता किये गए साथ साल पहले करे मामला जब गोल्डी छाबला की मौत हुई थी और इस मामले में अब चार सीनिय डॉक्टर पोलिस के हथे चड़े हैं अपोलो अस्पताल के चार सीनिय डॉक्टर्स की गिरफतारी हुई गोल्डी छावला मौत के मामले में साथ साल पहले का यह मामला अयोध्या में तयार हो रहे भव शीराम मंदर के ओधगातिन के तयारी चल रही है 22 जनवरी 2024 को शीराम मंदर की प्राण प्रतिष्ठा का समारो होगा इसके रिए अयोध्या सहर तेशपर में तयारियां जोरोश चल रही है भगवान राम के निहाल यानि 36 गड़ में भी जम कर तयारी चल रही है आज 36 गड़ से 11 ट्रकों में भरकर 300 मिट्रिक टन चावल अयोध्या के लिए भेजा गया इस चावल का इस्तमाल भगवान शीराम के महा भंडारे में होगा 36 गड़ के सुगंधित चावल से अयोध्या का महा भंडारा भी अब महकेगा सियम विश्वदेव साय ने चावल से भरे ट्रकों को भगवाद धज दिखाकर अयोध्या रवाना किया 36 गड़ से 300 मिट्रिक टन चावल भेजा गया है राम नगरी में 36 गड़ के चावल का भोग लगेगा महा भंडारे में जो भोग बनेगा वो इसी चावल से बनेगा अयोध्या को राम के ननिहाल की भेंट के तौर पर इसे देखा जा रहा है और खाजय मंत्री जी तो सायद वो विटार्ट होगे कि खाजय मंत्री बनने के बाद उनके हाथ के पहला कोई काम हो रहा है तो 36 गड़ के भांजे प्रभू राम को चठने के लिए चावल जा रहा है प्रभूर आप में इंतियार करें दे कि मेरे मामा घर से मेरा भोजन आएगा है और वह भोजन राइस्मिल एसोसियेशन भेज रहा है इसके लिए मैं आपको बढ़ाई देता हूं तो काम नहीं देता हूँ तो ब्रजमो नगरवाल को आप सुन रहे थे बीजेपी के सरकार को वो सौभाग शाली बता रहे हैं कि यह पुन्य काम करने का अफसर बीजेपी सरकार को प्राप्त हुआ है आयोध्या को भगवान राम के ननिहाल की तरफ से भेंट चावल के तौर पर तीन सो मिट्रिक्टन चावल आयोध्या रवाना हुआ ट्रकॉमा भरकर 36 गल की खेल और युवा और राजस्व मन्प्री टंकराम वर्मा बर्दबासार पहुचे इस दोरान कारीकरताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया और मन्प्री टंकराम वर्मा ने नियूज जेटनी से खास पाचीत की और कहा कि राजस्व विभाग में लंबे समय से पद करने बालों के खिलाव भी कारवाई की जाएगी से खिशित को छो करते हमी चरते हैं समय से वह करेंगे यह मंत्री का पद जो हमारे को गर्मी नहीं नहीं सेवा करेंगे और अच्छा काम कर गी दिखाएंगे मन्तरी मंदल में विभागों का बट्वाला हो गया है और रामणु जगंज से विधाय के रामविचार नेताम अब मुक्ह मंत्री विश्णो देव साकिटी में आद्म जाती कल्यान विभाग के मंत्री बन गए है बलडाम पर पहुंचे रामविचार नेताम में कहा कि उनकी प्रात्मिक्ता पिछडे शेत्रों के विकास के रहेगी रामविचार नेताम की प्रदेश में कद्दावर आदिवासी नेता के रूपना होती है रामविचार नेताम की शिक्षक की नौकरी छोड़कर अविवाजत मद्वरदेश की जमाने में राजनीती में स्थक्री रही है नेताम रमन सिंग सरकार के दो कारिकाल में कई महत्वपून विभागों के मंत्री रही है इसके साथ ही नेताम राधिसवा सदस भी रही है सबसे पहले प्राथिमिक्ता तो हम लोग अमोदी जी के गरांटी के ताहद जो जो घोसना किये हैं वो सब है उसको पुरा करना हम सब का परतमदाई तो है और इसके साथ-साथ हम अपने छेतर के साथ-साथ परदेश के लिए जो बेहतर हो सकता है वो सब हम लोग काम करेंगे बीजेपिक निता अंदुराग अगरवाल ने PCC चीफ दीपक बैच पन निशाना साथ है उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस को मिली करारी हार ने दीपक बैच को विचलित कर दिया है उन्हें याद रखना चाहिए कि कॉंग्रिस की सरकार सूबे मिलाई थी तब उन्होंने वरिष्ट निताओं को दरकिनार कर दिया था हमने PM मोदी की गारंटी को पूरा कर दे का काम शुरू कर दिया है कांग्रिस की हार ने उनके अध्यक्ष दीपक बैच को विचलित कर दिया है और वे स्मृति लोग का शिकार हो गए हैं बात करिये दीपक जी आपके कारेकाल में आपने सत्तनरायन सर्मा जी धनेन साहु जी और अवित्यस तुकली जी से कई वरिष्टों को दरकिनार कर दिया बलकि घर बैठा दिया और विभिन मलकों पे उन्हें अपमान करने से नहीं छोड़े भरती जनता पार्टी संतुलन बनाते हुए वरिष्टों के अनुहाव को और युवाज जोस को लेकर यह सरकार चलाएगी और निसंदे जिस प्रकार से इसकी कारपणानी प्रारंब हो गई है यह जनता के सेवा के लिए लगातार लगे नहेंगी आपने तो एक वेक्ति को आगे बढ़ाने के लिए पूर पर धमकी थे बीजेपी नेता और यादव महासभा के प्रदेश कारिकारी अध्यक्ष आर एन ग्यादव ने पार्ठी के संभागी प्रभारी विजेद वेदी गुना पुलिस और राष्टी स्वाम सिवक संग के बतादिकारियों से शिकायच कर तो एक वीडियो भी सार्व पारेता इरेंद्र सिंग बंटी बना और पीड़तिता और एन ग्यादव दोनों ही वीजेपी में जिलाव पाध्यक्ष का पद संभाल रही हैं एरेंद्र सिंग बंटी बनाने हाली में राखोगल विधान सभा से दिग्विरेश सिंग के पुत्र जैवरदन सिंग को को तिपेश की थी गीरेन नाम का गुंडा जो हमारे समाज के कारी-कारी अध्यक्स स्री आरे नियादब जी के घर में जिसने जाकर तोड़ खोड़ दूँ और उसके लिए हम आज समाज के सभी बरिशिदन यहां इखटे हुए और माननी एस्पी महोदय जी को ग्यापन दिया और उनको हम दे कहा है कि जल्दी से जल्दी इसाविदन पर कारवाही करें अन्य था हम समाज की लोगों को यदि नयाए नहीं मिलेगा तो मजबूरी में कानु तो धमकी दिने वाले बीजे बिनेता हिरेंद्र सिंग और पिड़त नेता आर एन यादाव दोनों ही बीजे पी में जिला अपाध्यक्ष का पद संभाल रहे हैं बंटी बनाने आर एन यादा को धमकाया है यह बात सामने आई है पहले धमकी दी और फिर घर पहुँच गए हिरेंद्र सिंग पिड़त नेता ने वीडियो सार्व जनिक कर दिया बिलास्पूर एलवेस स्टेशन पर वसूली प्रीमियम पार्किंग के नाम पर कोड के संग्यान के बाद अब रशासन चागा बिलास्पू रेल प्रबंधन ने संग्यान लिया वाले जिनरिक शक को सस्पेंड कर दिया ठेकेदार निमिश पिष्टा पर जिर्माना लगा दिया दस हजार रुपिये का बिलास्पू रेल प्रबंधन ने संग्यान लिया है फिर वाले जिनरिक शक को सस्पेंड कर ठेकेदार निमिश पिष्टा पर जुर्माना लगा दिया तस हजार रुपिये का 36 गर्मान बिना फिटनिस के कंडम बसें यात्रियों के लिए सलकों पर फरनाटे भरते दौल रही है यात्रियों को लेकर मद्प्रदेश के गुना में बस और ट्रक के बीच टक कर होने से बस में आख लग गई तेरा लोगों की जल कर मौत हो गई थी अब इस हाथसे के बाद 36 गर्मान सबक नहीं लिया जा रहा यात्री अपनी जान जोके में डाल कर सफर करने को मजबूर जिन्हें डर बना रहता है कि कहीं बस सलक हाथसे का शिकार ना हो जाए ब्रेक फिल ना हो जाए परिव वहन विभाग कुम्भ करने नीन में सुया और बस यात्री सफर करते वक्त अपनी सुरक्षा को लेकर चिन्तित हैं जिसमें तेरे लोगों की मौत हो गई तो क्या 36 गड़ में इस हासे के बाद सबक लिया जा रहा है आपको दिखाते हैं देखिए कि किस तरह बिना फिटनेस के बसे सड़कों पर दोड़ती है अब इस बस को हम दिखाते हैं जिसका कांश चूटा हुए है और इस बस का कितना फिटनेस है यह देखने वाली बात है और इसी तरह बस सड़कों पर दोड़ती है बस में सवार यात्रियों से हमने बात की उन्होंने जादा तर यह कहा कि बस में जब बैठते हैं तो उन्हें एक तरह से डर मने रहता है कि कही गाड़ी सड़क असे का शिकार नहोजाए या तो कि फिटनेस की जाज करना चाहिए हाला कि जो अधिकारी हैं वो कहीं ने कहीं चुपी सादे हुए हैं हमने संपर्ख करने की कोशिद की लेकिन अधिकारी से संपर्ख नहीं हो पाया और हमने जादा तर बसो को देखा है जो जिनका फिटनेस बहुत ही कम जोर है फिर भी वो सड़कों पर दोड़ रहे हैं और यात्री जो सफर कर रहे हैं अपनी जान जो कि में डाल कर चड़ रहे हैं तो मद्य प्रदेश के गुणा में जिस तरह से बस जो है सड़क हासे की शिकार हुई है और तेरा जिंदगिया जल गई उनकी मौत हो गई तो इससे तमाम लोगो को सबक लेना चाहिए जाड़ा तर 36 गड़ में सबक लेना चाहिए और फिटनेस के साथ ही बस को चलाए ताकि यात्रियों की पुरक्षा हो सके और बस भी सड़क हासे की शिकार ना हो निज्ज एटीन के लिए गरिया बन से शेक हिम्रान सीधी में बड़ा सलक हाथसा हो गया हाइवा ने आटो को जबर दस्तक करमार दी और इस सलक हाथसे में एक बच्चे सहे चार लोगों की मौत हो गई ऑटो में पांच लोग सवा थी हाथसे के बाद लोगों ने जमकर रंगामा किया पुलिस और ग्रामीडों में नौक जोंक भी हुई कोतवाली थाना इलाके में शिव पुर्वा की ये घटना बताई चा रही है जहांपा तेजर अफ्तार हाइवाने आटो को टक करमारी आटो की हालता आप देख सकते हैं चकना चूड़ हो गया है आटो परखट चूड़ गया है आटो की इस दरदनाक सलक हाथसे मे चार लोगों की जान चले गई है एक बच्चे से चार लोगों की जान चले गई पांच लोग सवार थे इस आटो में तेजर अफ्तार हाइवाने इस आटो को जबरदस्ट तक कर मार दे उसके बाद ग्रामीर आक्रोशित हो गए घटना के बाद जमकर वहस होई पुलिस और ग्रामीरों के बीड जमकर नौक जोंक होई है एक बाद फिर से रफ़तार ने जान ले ली राइपर में समाच के तीन सदस्टियों की आत्मत्या के मामले में वैशालियन अगर विधायक रिकिर शसेंड ने दुख जाहिर किया उन्होंने कहा कि समाच की दस सदस्टिया समाच के लोगों से अपील की है कि कोई भी समस्तिया होने पर उनसे संपर करें समाच के लोगों की समस्तिया दूर करने की वो हर संभाव कोशिश करेंगे अपने समाच की वो से अपने तरफ से पीनों को बीनाबश सद्धानजली करता हूं और समाच के तरफ से जाच कमेटी बनेंगी और समाच के दस लोग इस जाज कमेटी में अलग-अलग जीले से लोग वहां पर जाएंगे हो सकता है इसमें कोई बड़ा कारण भी हो तो कि कभी जो दिखता है वो होता नहीं है हो सकता है हम आत्मात्या का स्वर्व समझ रहे हूं लेकिन जाज के बाद पता चला कुछ और भी हो सकता है इस पूरे घटना करम को बहुत गंभीरता से दस लोगों की कमेटी जाज करेगी से इन समाज के लोग और मेरे पास वो रिपोर्ट पस्तूत करेगी उसके बाद अगला कदम उठाया जाएगा जानगी चांपा में खबर का असर हुआ है कलेक्टर दिच्चा प्रकास चौधरी एक्शन मोड में नज़र आई है अवैद प्लोटिंग के खिलाफ बली कारवाई देखने को बली SDM और CMO को निर्देश दिये गए शहर और ग्रामीर शेत्र में करशी भूमी और अवैद प्लोटिंग पर जल्द ही कारवाई होगी पंजिय नहीं होने पर कोलोनाईजर पर कारवाई होगी